तो जो भी अभी विनिंग प्रोडक्ट चल रहे हैं मार्केट में, वो सारे यहाँ पर आ जाएंगे। देखो, और हमें आ चुकी है एक साथ दो सेल और हो चुके हैं हमारे चार ऑर्डर्स आज के दिन, जो कि है फोर्टी सिक्स रुपए पर परचेज, डेढ़ हजार रुपए का प्रॉफिट हुआ है। Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो भाई आज का वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है बिकॉज आज हम करने वाले हैं 24 आवर्स DROPSHIPPING challenge. जी हाँ, इस चैलेंज में मैं आपको 24 घंटे के अंदर dropshipping का एक प्रोडक्ट सेल करके बताऊंगा और प्रॉफिट निकाल कर बताऊंगा। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखो गाइस, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो 24 घंटे का चैलेंज होगा, इसमें जो 24 घंटा है ना, उसको हम सिर्फ एड्स में कंसिडर करेंगे। प्रोडक्ट को ढूंढना, उसका स्टोर बनाना, उसकी एड्स बनाना, इन चीजों को हम इस टाइम में कंसिडर नहीं करेंगे। ऐसा नहीं है कि हम ये तीनों चीजें कर नहीं सकते चौबीस घंटे में, पॉसिबल है, लेकिन मैं चाहता हूं कि 24 घंटा मैं सिर्फ और सिर्फ एड्स को दूं, तभी हमें सही रिजल्ट्स पता चलेंगे और अच्छी खासी सेल्स आएगी। अब देखो, dropshipping करने के लिए कुछ स्टेप्स होते हैं। Number one, winning product. Number two, Shopify store. Number three, ads. Number four, Facebook ads. तो सबसे पहले हमें एक विनिंग प्रोडक्ट फाइंड करना है और विनिंग प्रोडक्ट फाइंड करने के लिए मैं यूज करने वाला हूँ रोपोसो। रोपोसो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि dropshipping सर्विस प्रोवाइड करता है, मतलब कि वहां से हम प्रोडक्ट सिलेक्ट कर सकते हैं और उसको सेल कर सकते हैं। तो मैं आ चुका हूँ रोपोसो क्लाउड पे, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर मुझे प्रोडक्ट फाइंड करना है, तो जैसे कि आप डिस्प्ले पर अगर देखोगे तो काफी सारे सेक्शन है, व्हाट्स न्यू, मार्केट ट्रेंडिंग। आइए देखते हैं कुछ प्रोडक्ट। व्यू ऑल पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर काफी सारे हमें प्रोडक्ट देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि ये वाला देखते हैं, हमें यहाँ पर वीडियो एड भी मिल जाती है, ठीक है। और उसके अलावा ये 369 का है। कुछ और देख लेते हैं, मार्केट ट्रेंडिंग में देखते हैं कि अभी ट्रेंड पे क्या चल रहा है। ये वाला देखते हैं, 765 का है ये इलेक्ट्रिक कुकर, ये भी इंटरेस्टिंग लग रहा है, काफी कॉस्टली है देखा जाए तो, one two double three. Anyways guys, product find करने टाइम जाता है, तो मैं एक अच्छा सा प्रोडक्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड फिर मिलते हैं।
One hour later.
सो, काफी रिसर्च के बाद फाइनली मुझे एक प्रोडक्ट मिल चुका है जो कि है पेस्ट रिपेलर। डिस्प्ले पर आप लोग देख सकते हैं, ये इंसेक्ट्स वगैरह को भगाने के लिए काम में आता है। अब ये प्रोडक्ट मैंने इसीलिए चूज किया हूँ क्योंकि काफी सारे लोग इसकी एड्स रन कर रहे हैं। अब जब ज्यादा लोग रन कर रहे हैं, इसका मतलब ये प्रोडक्ट सेल हो रहा है, मार्केट में ये चल रहा है। मैं आ जाता हूँ फेसबुक एड लाइब्रेरी पे, यहाँ पर हम सर्च करेंगे पेस्ट रिपेलर, ठीक है, और देखते हैं कि कितने लोग इसकी एड रन कर रहे हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं काफी लोग इसकी एड अभी रन कर रहे हैं, ठीक है। देखो ये एक और एड नीचे भी है, यहाँ पर एक और, इसी तरह मैं जाते रहूँ तो काफी सारे लोग इसके एड रन कर रहे हैं। तो यही रीजन है कि मैंने इस प्रोडक्ट को चूज किया हूँ। प्रोडक्ट प्राइस है वन नाइनटी एट रुपीज और मैं इसको सेल करूंगा सिक्स नाइनटी नाइन में। तो मैंने यहाँ पर पुश टू shopify पे क्लिक कर दिया हूँ। ये प्रोडक्ट मेरे shopify स्टोर में ऐड हो चुका है। तो अब चलते हैं सेकंड स्टेप पर, जहां पर हम इस प्रोडक्ट का लैंडिंग पेज बनाएंगे। अब क्योंकि गाइस ऑलरेडी मेरा shopify स्टोर सेटअप किया हुआ है, मेरे स्टोर पे ऑलरेडी काफी सारे प्रोडक्ट ऐड है, तो इस प्रोडक्ट का पेज बनाने के लिए मुझे ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए फटाफट से मैं इस प्रोडक्ट का स्टोर बना देता हूँ।
ओके सो गाइस हमारा कंटेंट रेडी हो चुका है हमारे प्रोडक्ट का। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मैंने टेक्स्ट वगैरह इमेजेस सब ऐड कर दिया हूँ। वैसे तो मैंने किसी और वेबसाइट से उठाया हूँ ये सब इमेजेस टेक्स्ट वगैरह, काफी ईजी हो जाता है काम। बट एनीवेज रेडी हो चुका है। अब हमें प्राइसिंग सेट करना है। यहाँ मीडिया में भी मैंने इमेजेस ऐड कर दिया हूँ। बात करें प्राइसिंग की तो ये प्रोडक्ट हमें पड़ रहा है वन नाइनटी एट रुपीज में। मैं इसे सेल करूंगा सिक्स नाइनटी नाइन में। तो जो हमारा मार्जिन है वो है पाँच सौ एक रुपए। अब इसी के अंदर हमें सेल भी लेके आना है और प्रॉफिट भी निकालना है। चलिए सेव कर लेता हूँ। अब देखते हैं कि हमारी वेबसाइट कैसी बनी है। तो ये रहा हमारे प्रोडक्ट का पेज, ठीक है, काफी सही लग रहा है। ये कुछ इमेजेस। सो now guys अब चलते हैं थर्ड स्टेप पर, एड्स। अब यहाँ पर हमें इस प्रोडक्ट की एड बनाना है। अब देखो गाइस फिलहाल के लिए मैं प्रोडक्ट मंगा के उसकी एड शूट नहीं करूंगा, तो अभी के लिए हम किसी और की एड को डाउनलोड करेंगे और उसी का यूज करेंगे, जैसे हमने वेबसाइट बनाने के लिए भी किया है।
चीटिंग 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 करता है तू।
सो गाइस अब हमें इस प्रोडक्ट के लिए एड ढूंढना है, उसको डाउनलोड करना है और उसका यूज करना है। अब वो कैसे करें, तो उसके लिए हम बहुत ही अमेजिंग टूल यूज करने वाले हैं जिसका नाम है माइनिया। ये एक ऐसा टूल है जो dropshipping और ई कॉमर्स में बहुत काम आता है। सो गाइस मैं आ चुका हूँ माइनिया डॉट कॉम पे, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपको साइन अप करना है। सबसे पहले मैंने ऑलरेडी साइन इन कर लिया हूँ। अब जो हमारा प्रोडक्ट है हमें उसकी एड को डाउनलोड करना है इस टूल के जरिए, लेकिन उससे पहले आपको इस टूल को समझना होगा। अभी डिस्प्ले पे आप जो देख रहे हो ये है माइनिया का वर्जन वन। इसका वर्जन टू भी आ चुका है बीटा में। आप वर्जन वन भी यूज कर सकते हो, लेकिन मैं यूज करूंगा वर्जन टू क्योंकि इसमें ज्यादा फीचर्स हैं और ये मेरे को थोड़ा इजी लगा। इस टूल की मदद से आप dropshipping और ई कॉमर्स के विनिंग प्रोडक्ट फाइंड कर सकते हो, उसकी एड्स को डाउनलोड कर सकते हो, कौन सी एड सबसे बेस्ट परफॉर्म कर रही है वो पता कर सकते हो, एड्स का डेटा देख सकते हो, एनालिटिक्स देख सकते हो और भी काफी कुछ। सबसे पहला है डैशबोर्ड। अगर मैं नीचे आता हूँ तो यहीं पर लिखा है top ten products of the day. ये सब प्रोडक्ट आप जो देख रहे हो ये विनिंग प्रोडक्ट्स है। इंटरनेशनली ये सब चल रहे हैं अभी प्रोडक्ट। अगर इंडिया में प्रोडक्ट अवेलेबल है तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। अब चलते हैं एड्स पर। तो फेसबुक, पिंटरेस्ट और टिकटॉक, इन तीनों जगह पे जितनी भी एड्स रन हो रही है वो सारी की सारी एड्स आपको यहाँ पर दिखाई देगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब हमारा जो प्रोडक्ट है वो है पेस्ट रिपेलर। तो मैं यहाँ पर सर्च करूंगा पेस्ट रिपेलर, तो उसको लेके जितनी भी एड्स फेसबुक पे रन हो रही है वो सारी यहाँ पर आ जाएगी। देखो ये रहा हमारा प्रोडक्ट, बराबर, ये भी हमारा है, ये भी, और भी नीचे काफी सारी एड्स रन हो रही है हमारे प्रोडक्ट को लेके, जिसको हम इजीली डाउनलोड कर सकते हैं, उसका डेटा भी देख सकते हैं। और यही सेम एड आप यहाँ पर पिंटरेस्ट और टिकटॉक में भी चेक कर सकते हैं। टिकटॉक भले इंडिया में बैन है, लेकिन आप टिकटॉक की एड्स यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हो इस टूल की मदद से। अगर मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ पेस्ट रिपेलर, तो टिकटॉक पे जितनी भी एड रन हो रही है हमारे प्रोडक्ट को लेके वो सारी एड्स यहाँ पर आपको दिखाई देगी। सिर्फ यही नहीं गाइस, आपको यहाँ पर फिल्टर का भी ऑप्शन मिलता है, जैसे कि आप डेट सिलेक्ट कर सकते हो कि कौन सी डेट से एड रन हो रही है। मीडिया टाइप में आप चूज कर सकते हो इमेजेस, वीडियोस, जो भी आपको एड देखना है। जैसे कि अगर मैं इमेज पर अप्लाई करता हूँ तो जितनी भी इमेज वाली एड रन हो रही है फेसबुक पर वो सारी यहाँ पर आ जाएगी। यहाँ पर कॉल टू एक्शन का भी ऑप्शन दिया गया है, कौन से लोग कौन सा बटन यूज कर रहे हैं वो आप पता कर सकते हो। ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म में आप यहाँ पर shopify, वू कॉमर्स वगैरह सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं shopify सेलेक्ट करता हूँ तो जितनी भी shopify को लेकर एड रन हो रही है यहाँ पर, जो लोग shopify पे प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं उनकी एड यहाँ पर दिखाई देगी। देखो ये सारे या तो dropshipping के प्रोडक्ट है या तो ई कॉमर्स के। लैंग्वेज भी आप सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है, हिंदी, इंग्लिश, जिस लैंग्वेज में एड रन हो रही है। अगर आपको जानना है कि कौन सी एड पे सबसे ज्यादा लाइक्स है, यहाँ से पता कर लो, लाइक पर जाओ, हाई इंगेजमेंट, ठीक है, यहाँ आप देख सकते हैं इस एड पे पांच हजार लाइक है, इस पे चार हजार, इस पे छह हजार। तो जिन एड्स पर ज्यादा लाइक है वो आपके सामने आ जाएगी। इससे आपको समझ में आएगा कि कौन सी एड बेस्ट है। Same for comments, share और रिएक्शन। यहाँ पर टारगेटिंग ऑडियंस का भी ऑप्शन है। अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ मेल, तो जो एड सिर्फ मेल को दिखाई दे रही है वो सारी एड यहाँ पर आ जाएगी। कंट्रीज में अगर आप इंडिया सेलेक्ट करते हो तो जो भी इंडिया में एड्स रन हो रही है वो आपके सामने आ जाएगी। सबसे best option is dropshipping. अगर आप इसको अप्लाई करते हो तो जो भी dropshipping के प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं उनकी एड्स आ जाएगी। अब अगर आपको किसी भी एड का डेटा देखना है तो सिंपली उस एड पर क्लिक करो, सी मोर पे जाओ। अब यहाँ से आप उस एड को डाउनलोड कर सकते हो एक ही क्लिक में। ये देखो, यहाँ आपको उसकी एड कॉपी मिल जाएगी जिसको आप कॉपी कर सकते हो। उस एड पे कितनी लाइक्स है, कितने कमेंट्स है, कितने शेयर्स है, सब दिखाई देगा। सिर्फ यही नहीं, इस एड पे कितनी इंगेजमेंट है वो भी आपको दिखाई देगी। कौन सी कंट्री में ये एड रन हो रही है, कौन सी एज के लोग इस एड को देख रहे हैं, ये एड मेल के लिए है या फीमेल के लिए है, वो भी यहाँ पर बताता है। तो इस तरीके से आप एड की टारगेटिंग पता कर सकते हो। और तो गाइस इसमें बहुत ही अमेजिंग फीचर आ रहा है। अगर आपको इस प्रोडक्ट को अपने shopify स्टोर पे इंपोर्ट करना है ताकि एक तरीके से वेबसाइट ही बन जाए, आपको बनाना ना पड़े, तो सिंपली जनरेट फॉर shopify पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप एक ही क्लिक में इस प्रोडक्ट को इंपोर्ट कर सकते हो अपने shopify स्टोर पे। अली एक्सप्रेस का भी यहाँ पर ऑप्शन है और अगर आप शॉप पेज पे जाते हो तो यहाँ आपको शॉप की भी डिटेल्स मिल जाएगी कि भाई वो कौन कौन सी एड रन कर रहा है, उसका एंगेजमेंट क्या है, सारी चीजें। प्रोडक्ट्स पे चलते हैं। यहाँ से गाइज आप अपना dropshipping या ई कॉमर्स का प्रोडक्ट फाइंड कर सकते हो, ठीक है, कि कौन से प्रोडक्ट ट्रेंडिंग पे चल रहे हैं, dropshipping का प्रोडक्ट कौन सा है, ये सारी चीजें आप यहाँ पे पता कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं विनिंग प्रोडक्ट पे जाता हूँ तो जो भी अभी विनिंग प्रोडक्ट चल रहे हैं मार्केट में वो सारे यहाँ पर आ जाएंगे, देखो। और यहाँ से आप फिल्टर्स का यूज कर सकते हो। इसका सबसे सही फीचर मैजिक सर्च। मान लो कि आपका जो प्रोडक्ट है उसकी एड्स आपको नहीं मिल रही है, सिंपल है, यहाँ पे टाइप करो जैसे कि पेस्ट रिपेलर, जैसे आप सर्च करोगे उसकी एड्स आपके सामने आ जाएगी। हमारा प्रोडक्ट कहीं भी नहीं दिख रहा है, अब क्या करें, सिंपल है, इमेज सर्च, इस पर क्लिक करो, अपने प्रोडक्ट की इमेज सेलेक्ट करो। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं उसको लेके सारी एड आपके सामने आ चुकी है। And finally last success radar, जो प्रोडक्ट अभी सक्सेस के करीब है वो सारे प्रोडक्ट आपको यहाँ पर मिल जाएंगे जो कि आप ट्राई कर सकते हो dropshipping या ई कॉमर्स में। सो गाइस टूल के बारे में मैंने आप लोगों को काफी कुछ बता दिया हूँ, अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये टूल आपको काम आ सकता है dropshipping और ई कॉमर्स में। अब फटाफट से मैं अपने प्रोडक्ट की एड्स को डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड करना सिंपल है, यहाँ पर जाता हूँ, ठीक है, और इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। अब मैं एक साथ डाउनलोड कर लेता हूँ, फिर मिलता हूँ।
A few moments later.
So guys मैंने टोटल आठ ऐड डाउनलोड कर लिया हूँ, जी हाँ, जैसे कि ये, ये दूसरी ऐड, और इसी तरीके से काफी ऐड मैंने डाउनलोड कर लिया हूँ। सो गाइस माइनिया टूल काफी हेल्पफुल है, अगर आप इस पर रजिस्टर करना चाहते हो तो इसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ। वैसे तो ये पेड टूल है लेकिन इसमें आपको फ्री ट्रायल भी मिलता है। अगर आप पेड लेना चाहते हो तो आप मेरा ये Coupon Code यूज कर सकते हो जिसमें आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। Now guys हमने प्रोडक्ट फाइंड कर लिए, उसका shopify स्टोर बना लिए, इवन उसकी एड्स भी डाउनलोड कर लिए। अब चलते हैं फोर्थ स्टेप पर विच इज Facebook ads. अब हम इसकी एड रन करेंगे और देखेंगे कि क्या रिजल्ट आता है। तो मैं आ चुका हूँ मेरे फेसबुक एड्स मैनेजर पे। अब यहाँ पर मैं कैंपेन क्रिएट करूंगा, सिंपली क्रिएट बटन पर क्लिक करता हूँ, सेल्स कैंपेन, ठीक है, कैंपेन का नाम मस्किटो, क्योंकि ये प्रोडक्ट इंसेक्ट, मच्छर वगैरह ये सबको भगाने के लिए, तो यही नाम रख देते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ, मैनुअल सेल्स कैंपेन। अब क्योंकि मुझे कैंपेन क्रिएट करने टाइम जाएगा, क्योंकि अलग अलग एडसेट मैं क्रिएट करूंगा, उसमें बहुत सारी एड्स मैं डालूंगा, तो इसमें टाइम तो लगेगा ही। तो मैं पहले कैंपेन क्रिएट कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि मैंने कौन सा कैंपेन क्रिएट किया हूँ।
A few moments later.
So guys हमारा कैंपेन क्रिएट हो चुका है। अब जो लोगों को फेसबुक एड्स के बारे में ज्यादा नहीं पता है उनको कैंपेन समझाने से पहले मैं कुछ और चीज समझा देता हूँ ताकि उनको समझ में आए कि अभी मैं क्या समझाने वाला हूँ।
देखो Facebook Ads में एक होता है कैंपेन जिसके अंदर हम बजट लगाते हैं, सौ रुपए पर डे, हजार रुपए पर डे या जो भी हो। कैंपेन के अंदर हम बनाते हैं एड सेट्स, जहां पर हम टारगेटिंग करते हैं किन लोगों को एड्स दिखाना है, कौन सी एज के लोग, मेल या फीमेल, एड्स दिखाना कहाँ पर है, फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे वगैरह वगैरह। कैंपेन हो गया, उसके अंदर एड सेट्स बना लिए। अब एड सेट्स के अंदर हम बनाते हैं एड्स। एग्जाम्पल के लिए जो हमने आठ एड डाउनलोड किए हैं ना हमारे प्रोडक्ट के लिए, उन एड्स को हम डालेंगे एड वाले सेक्शन में। तो ये एक फ्लो है, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं समझाता हूँ कैंपेन। तो ये रहा हमारा कैंपेन। सबसे पहले आपको समझा दूं, देखो ये है कैंपेन, ठीक है। उसके नीचे जो आप देख रहे हो ना, ये चार बॉक्स वाला, ये एड सेट्स है और उसके अंदर ये सारी एड्स है। इसी तरीके से सेम इस कैंपेन के अंदर ये दूसरा एड सेट है, ये तीसरा एड सेट है, ये चौथा एड सेट है, ऐसा। अब कैंपेन का नाम हमने रखे है मस्किटो, जिसका डेली बजट जो मैंने लगाया वो है डेढ़ हजार रुपए। मतलब कि एक दिन में मैं करीबन डेढ़ हजार रुपए स्पेंड करूंगा। कैंपेन के अंदर सबसे पहला जो मैंने एड सेट बनाया वो है पेस्ट कंट्रोल का, जिसमें जो मैंने टारगेटिंग किया हूँ वो है पेस्ट कंट्रोल। मतलब ये एड उन्हीं को दिखाई देगी जो लोग पेस्ट कंट्रोल के पेजेस को लाइक करके रखे या उसमें इंटरेस्ट रखते हैं। यहाँ पर एक एडिशनल टारगेटिंग मैंने किया उसके साथ इंगेज शॉपर्स लगा दिया। एज मैंने रखा हूँ twenty to fifty, all genders, placement में Instagram story, Facebook story, Instagram reels और फेसबुक रील्स, ये चार जगह ही मैं अपनी एड दिखाने वाला हूँ। अब एड सेट्स के अंदर चलिए चलते हैं एड वन में। तो ये रही हमारी एड वन, ठीक है, जिसमें जो प्राइमरी टेक्स्ट है वो मैंने ये डाला हूँ। आप देखोगे ये हमारी एड इस तरीके से रन होगी, ठीक है, और नीचे टेक्स्ट इस तरीके से लिख कर आएगा। हेडलाइन में सीओडी प्लस फ्री शिपिंग, और यहाँ पर मैंने अपने प्रोडक्ट पेज की लिंक डाल दिया। अभी एड वन में मैंने सारी चीजें जो है वो सेम ही रखा हूँ, एड टू में भी, बस मैंने वीडियो को चेंज कर दिया। ये देखो सेम एड थ्री के लिए भी, एड फोर, एड फाइव, सब में बस मैंने वीडियो चेंज किया हूँ, बाकी टारगेटिंग वगैरह सब सेम है। कैंपेन में मैंने आपको एड सेट वन बता दिया। अब चलते हैं एड सेट टू पे, जिसका नाम मैंने दिया हूँ कॉकरोच माउस, ठीक है। इसमें भी पहले एड सेट के जैसा सब कुछ सेम है, बस टारगेटिंग अलग है। टारगेटिंग में मैंने कॉकरोच, माउस, मतलब रैट, ये सब रखा हूँ। थर्ड एड सेट पे चलते हैं इंसेक्ट, जहां पर मैंने इंसेक्ट को टारगेट किया हूँ। फोर्थ में मैंने टारगेट किया हूँ इंसेक्ट रेपेलेंट, फिफ्थ में मैंने टारगेट किया हूँ पेस्टिसाइड, सिक्स्थ इंसेक्टिसाइड, और लास्ट जो एड सेट है हमारा उसमें मैंने टारगेट किया हूँ उन लोगों को जो लोग मस्किटो में इंटरेस्ट रखते हैं या तो उसके रिलेटेड पेजेस को लाइक करके रखे। उम्मीद है जिस तरीके से मैंने आपको समझाया हो सबको समझ में आ गया होगा। जब मैंने कैंपेन बनाया उसी समय मैंने पब्लिश भी कर दिया था। तो अब देखते हैं कि ये एड कब एक्टिव होगी, कब इस पे स्पेंड होना शुरू होगा। जब भी होगा उस टाइम से मैं आपको बता दूंगा कि क्या रिजल्ट्स मिल रहे हैं।
सो गाइज हमारी एड को रन हुए एक घंटा हो चुका है और जस्ट जस्ट हमें एक सेल आई है। जी हाँ, तो अभी जो टाइम हो रहा है वो है 2:44 और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमें एक सेल आ चुकी है, सेवेंटी सिक्स रुपये पर परचेज दिखा रहा है। मैं आपको डेट दिखा देता हूँ, चलो आज की डेट देखते हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं थर्सडे 16 नवंबर, ठीक है। अब वेट करते हैं सेकंड सेल का।
ऑल्सो गाइस हमने एक कैंपेन में काफी एडसेट्स बनाए थे, तो आइए देखते हैं कि कौन से एडसेट पे हमें सेल आई है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं नीचे आता हूँ, तो अगर आप देखोगे तो पेस्ट कंट्रोल पे हमें एक सेल आई है जो कि है फोर्टी सिक्स रुपए पर परचेज,
और हमें आ चुकी है एक साथ दो सेल।
सो गाइस अभी जो टाइम हो रहा है वो है सिक्स थर्टी, रिफ्रेश कर लेता हूँ।
ठीक है। तो यहाँ पर देखो दो सेल हो चुकी है टोटल 166 रुपए पर परचेज दिखा रहा है। लेकिन गाइज रुको, यहाँ पर एक चीज मैं बता दूं कि हमें एक साथ दो ऑर्डर आए। जी हाँ, तो मैं आ गया हूँ shopify पे, ठीक है। यहाँ पर हम ऑर्डर्स देख लेंगे। अगर आप देखोगे तो एक साथ किसी ने दो आइटम ऑर्डर किया है 1098। तो ऐड को हम चालू रखेंगे और देखते हैं कि आगे क्या रिस्पॉन्स आता है। अभी बज रहे हैं रात के 12 और मेरे से एक प्रॉब्लम हो गई। बेसिकली हुआ कुछ ऐसा कि 10 बजे मैं बाहर चला गया था और मेरे ख्याल से बिल्कुल निकल गया कि एड रन हो रही है। फेसबुक एड के वॉलेट में कुछ सौ रुपया ही था जो कि वही टाइम खत्म हो चुका था। अब मुझे ऐड करना चाहिए था, लेकिन गलती ये हुई कि मैं ऐड किया नहीं क्योंकि मैं बाहर था। और अभी आके देखा तो ऐड बंद हो चुकी थी, मतलब करीबन दो घंटे से ऐड बंद थी क्योंकि उसमें पैसे ही नहीं थे। एनीवेज मैंने आते साथ फौरन पैसे ऐड किया हूँ। अब देखते हैं कि कल तक क्या रिस्पॉन्स आता है। वैसे एक और सेल आ चुकी है, तो ये भी टुडे पे है, मैं इसको येस्टरडे कर देता हूँ, ठीक है, सोलह नवंबर। और तीन परचेज आ चुकी है जैसे कि आपने देखा। और जो परचेज आई है पहले पेस्ट कंट्रोल पे, फिर इस पर, और अब आई है इस पर 134 पर परचेज।
सो गाइस अभी मैं जस्ट थोड़ी देर पहले उठा हूँ और सोचा कि क्यों ना भाई चेक किया जाए कि कितनी सेल्स आई है। तो टोटल तीन सेल आई है अभी तक मॉर्निंग से, ठीक है, और जिसमें से दो अपडेट हुई है, मैं आपको बताता हूँ।
सो गाइस अभी बज रहे हैं सुबह के 11। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो टुडे में अगर आप देखोगे तो दो सेल बता रही है one seventy three rupees पर परचेज, लेकिन वेट कीजिए, ये दो नहीं ये तीन है, इसने एक डिटेक्ट नहीं किया है। तो तीन सेल टोटल आई है हमें अराउंड दो हजार रुपए की।
कल हमारी एड रन हुई थी करीबन दो बजे से, जिसके बाद हमें तीन सेल आई कल के दिन, और आज के दिन मॉर्निंग से हमें तीन सेल आ चुकी है। तो देखते हैं भाई कल के दो बजे से लेके आज के दो बजे तक चौबीस घंटा कंप्लीट हो जाएगा फेसबुक एड को, एड की मैं बात कर रहा हूँ, तो इन चौबीस घंटे में हमें कितनी सेल आती है तो हम वो दो बजे चेक करेंगे।
जस्ट मैं आपसे बात ही कर रहा था कि एक और सेल आ चुकी है जी हाँ, और हो चुके हैं हमारे चार ऑर्डर्स आज के दिन।
So guys finally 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 हमारे 24 घंटे कंप्लीट हो चुके हैं और अब हम देखने वाले हैं कि dropshipping में हमें क्या रिजल्ट देखने को मिला है, हमें कितनी सेल्स आई है। ऑल्सो गाइस मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अभी कुछ पाँच बज रहे हैं, ठीक है। हमें ये चीज़ टू थर्टी को स्टार्ट करना चाहिए था, लेकिन कुछ काम की वजह से मैं नहीं कर पाया, बट एनीवेज इतना कुछ फर्क नहीं पड़ा है। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले shopify पे, जैसे कि आप देख सकते हैं डिस्प्ले पर मैं इसे रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो अगर हम देखेंगे टुडे में हमें सात सेल आई है, ठीक है, टोटल सेवन ऑर्डर्स है और ये उसका रिवेन्यू आप देख सकते हैं। साथ ही साथ हम यस्टरडे पर जाते हैं क्योंकि हमने कल 16 तारीख से एड रन किए थे, ठीक है, अप्लाई करता हूँ मैं। तो कल हमें जो है तीन ऑर्डर आए थे, तो सात और तीन यानी कि हमें टोटल ऑर्डर्स जो आए हैं वो है दस, हमें टोटल दस ऑर्डर आए हैं। अब हम चलते हैं फेसबुक एड पर और देखते हैं कि वहां क्या अपडेट है। तो हमने जो कैंपेन रन किए थे वो है मस्कीटो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जो हमें रिजल्ट देखने को मिले हैं वो है नाइन, लेकिन गाइस आपको मैंने अभी बताया कि shopify पे हमें जो सेल्स आई है, जो ऑर्डर्स आए हैं वो टोटल दस है। तो हमें टोटल दस ऑर्डर आए हैं, यहाँ पर एक ट्रैक नहीं हुआ, यहाँ पर नौ दिखा रहा है जो कि गलत है। टोटल हमें दस ऑर्डर आए हैं, ठीक है। और जो कॉस्ट पर रिजल्ट बता रहा है, जो कॉस्ट पर परचेज है वो वन नाइनटी फाइव रुपीज दिखा रहा है, लेकिन ये भी गलत हो गया क्योंकि इसने नौ के हिसाब से इसको कैलकुलेट किया है, हम दस के हिसाब से इसको कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे अगर आप देखोगे तो टोटल हमारा जो अमाउंट स्पेंड हुआ है वो है वन सेवन फाइव एट, ठीक है। ये विदाउट टैक्स है, इसमें हम टैक्स मिला के देखेंगे तो वो होता है करीबन दो हजार साठ रुपए। और हमें जो टोटल सेल्स आई है वो है दस, मतलब के दो हजार साठ डिवाइडेड बाय टेन। सो गाइस टैक्स वगैरह मिला के हमें जो कॉस्ट पर परचेस पड़ रहा है फेसबुक एड पर वो है दो सौ छह रुपए, टू जीरो सिक्स। अब आइए कैलकुलेशन करते हैं कि हमें प्रॉफिट हुआ या लॉस। तो मैं आ जाता हूँ इस टेम्पलेट पर जिसको लास्ट टाइम मैंने डिजिटल प्रोडक्ट में सेल किया था। अब यहाँ पर हम कैलकुलेट करेंगे कि हमें कितना प्रॉफिट हुआ। तो हम जो प्रोडक्ट परचेस कर रहे थे रोपोसो से उसकी क्या प्राइस थी 198। तो यहाँ पर मैं डाल दूंगा 198। हम उसे सेल कर रहे थे 699 में, तो सेलिंग प्राइस 699। टोटल हमने सेल किए 10, तो इसको मैं 10 कर दूंगा। अब देखो गाइस, क्योंकि ऑर्डर अभी डिलीवर नहीं हुए, हम 24 घंटे का सिर्फ चैलेंज कर रहे हैं, तो जो एवरेज होता है ना वो हम पकड़ेंगे। एवरेज कैंसिलेशन मान लेते हैं कि हमें 10% का आएगा, 10% ऑर्डर हमारे कैंसिल हो जाएंगे, जो कि लास्ट टाइम मेरे साथ जो हुआ था वही मैं आपको बता रहा हूँ। और आरटीओ हम लेंगे 40, ठीक है, 40% का आरटीओ। और जो फेसबुक एड का कॉस्ट हमारा जा रहा है पर परचेस वो है दो सौ छह रुपए, टू जीरो सिक्स। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें जो प्रॉफिट हो रहा है वो है अराउंड डेढ़ सौ रुपए। मतलब कि हमारी जो कल से एड रन हो रही है dropshipping के लिए, अभी तक अगर अंदाजा लगाए तो हमारा जो प्रॉफिट हुआ वो करीबन डेढ़ सौ हुआ है। हो सकता है ये लॉस भी हो जाए, अगर आरटीओ बढ़ जाए तो लॉस भी हो सकता है। मान लेते हैं कि आरटीओ हो जाता है फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी पकड़ लो, कई बार सिक्सटी भी चला जाता है, तो हमें करीबन हजार रुपए का लॉस हो सकता है। लेकिन गाइस वेट कीजिए, अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ ना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। देखो ये जो चौबीस घंटे होते हैं ना इसमें टेस्टिंग करना इंपॉसिबल होता है, मतलब कि एटलीस्ट हमें तीन दिन तो देना चाहिए फेसबुक एड को, ताकि अच्छी सेल्स जनरेट हो। नोटिस करो कल के दिन हमें सिर्फ तीन सेल आई थी और जो कॉस्ट पर परचेस था वो काफी हाई था, लेकिन आज हमें सात सेल आई है। अभी और टाइम दूंगा तो और आएगी। तो इससे आप समझ सकते हैं कि फेसबुक जो आपके एड को ऑप्टिमाइज करता है उसके लिए हमें उसको थोड़ा टाइम देना पड़ता है। लेकिन अब मैं आपको बताऊंगा कि अगर मैं इस कैंपेन को ऑप्टिमाइज करता हूँ, इस प्रोडक्ट को और सेल करता हूँ, तो मुझे कितना प्रॉफिट हो सकता है। सो गाइस अभी तक हमने जो कैलकुलेशन किए है वो सिर्फ कैंपेन के हिसाब से किए। उस कैंपेन में ना जाने कितने सारे एड सेट्स है और कितनी सारी एड्स है। तो अब हम देखते हैं कि हमें कौन से एड सेट और कौन सी एड से सेल आ रही है, ताकि हम उसी एड सेट उसी एड को कंटिन्यू रखें, बाकी सबको बंद कर देंगे और फिर प्रॉफिट ही प्रॉफिट। तो मैं चलता हूँ कैंपेन पे। सो गाइस हमने टोटल सेवन एड सेट रन किए थे, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि इनके अंदर जो एड है, जैसे कि पेस्ट कंट्रोल में मैं जाता हूँ तो हमने टोटल सात एड रन किए, ठीक है। अब इसमें भी हम देखेंगे कि कौन सी एड परफॉर्म कर रही है, किस पे हमें सेल आ रही है। तो पेस्ट कंट्रोल के एड सेट के अंदर हमें जिस एड पर सेल आई है वो सबसे पहली एड है एड वन, जिस पर हमें जो कॉस्ट पर परचेस पड़ रहा है, ठीक है, वो है फिफ्टी फोर रुपीज। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सेल आई है। अब समझेगा इस जो हमें दो सौ छह रुपए दिखा रहा है ना पर परचेस, वो दो सौ छह नहीं है, वहां पर टेस्टिंग की वजह से हमारा पैसा वेस्ट हो रहा है। रियलिटी ये है कि हमें फिफ्टी फोर रुपए में एक सेल आई है इस वाले एड सेट में। सेकंड देखते हैं कॉकरोच वाले एड सेट में एड फोर अच्छी परफॉर्म कर रही है, ठीक है, दो सेल यहीं से आई है। जो कॉस्ट पर परचेज है वो है सिक्सटी वन रुपए। थर्ड एड सेट में एड फोर में रिजल्ट आया है लेकिन काफी महंगा है, दो सौ रुपए पर परचेज, इसको इग्नोर करते हैं। फोर्थ में तो हमें सेल ही नहीं आई, तो फिफ्थ पे चलते हैं पेस्टिसाइड। हमारी एड फोर अच्छी परफॉर्म कर रही है, इसमें भी एड फोर में ही एक सेल आई है लेकिन दो सौ सोलह रुपए पर परचेज, तो इसको भी इग्नोर करते हैं। इंसेक्टिसाइड में जाते हैं, अगेन एड फोर अच्छी परफॉर्म कर रही है, दो सेल आई है नाइनटी टू रुपए पर परचेज, ये और डाउन होगा। फाइनली लास्ट वाला मस्किटो, दो सेल लेकिन टू ट्वेंटी सेवन रुपए पर परचेज, इग्नोर करते हैं। एक एवरेज पकड़ के चले तो सिक्सटी रुपए पर परचेज तक तो मैं इसे लेकर ही आऊंगा। कहाँ दो सौ छह रुपए और कहाँ साठ रुपए। अब क्योंकि हम सिक्सटी रुपए पर परचेज के हिसाब से मान रहे हैं तो आइए उसका भी कैलकुलेशन कर लेते हैं। वन नाइनटी एट में हमने प्रोडक्ट परचेस किए, सेलिंग प्राइस जो हमारी थी वो सिक्स नाइनटी टोटल दस प्रोडक्ट सेल किए। कैंसिल का जो परसेंटेज है वो दस परसेंट पकड़ के चलते हैं और आरटीओ का फोर्टी परसेंट, ठीक है। और जो हमें सेल आ रही है वो मान लेते हैं कि साठ रुपए में आ रही है, सिक्सटी। अगर इस हिसाब से गाइस देखा जाए तो हमें आज के दिन करीबन डेढ़ हजार रुपए का प्रॉफिट हुआ है। अगर मैं इसको सिक्सटी परसेंट आरटीओ भी कर दूं तो ये फोर सेवेंटी वन रुपए होते हैं। और ये गाइस पॉसिबल है, लेकिन कब? इस कैंपेन को मुझे थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि चौबीस घंटे में हो जाएगा। मान लेते हैं कि मैंने सौ प्रोडक्ट सेल किया तो सिक्सटी परसेंट आरटीओ के हिसाब से भी मुझे करीबन पांच हजार रुपए का प्रॉफिट हो रहा है और फोर्टी परसेंट आरटीओ के हिसाब से मुझे सोलह हजार रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। सो गाइस ये है dropshipping का गेम। सो बस गाइस आज का वीडियो यहीं पर खत्म होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये चैलेंज पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए जो लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किए, बेल आइकन पे प्रेस कर लीजिए, कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये चैलेंज कैसा लगा। ऑल्सो माइनिया टूल की लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, जाइए रजिस्टर कीजिए और मेरा Coupon Code यूज करना बिल्कुल मत भूलना Ejaz fifty, fifty percent discount के लिए। Thank you so much for watching, bye.